Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम CLAT के बारे में बात करेंगे, CLAT से संबंधित जितनी भी जानकारी है उन सबको जानेंगे। CLAT का फुल फॉर्म है common law admission test. Basically एक एंट्रेंस एग्जाम है। अगर हमें National Law Universities में या फिर किसी लॉ कॉलेज में एडमिशन लेना है तो हमें CLAT exam देना पड़ता है। जैसे कि अगर आपको मेडिकल फील्ड में जाना है तो आप नीट का एग्जाम देते हैं। अगर हमें आईआईएम में जाना है तो हम कैट का एग्जाम देते हैं। अगर हमें आईआईटी में जाना है तो हम जे डबल ई का एग्जाम देते हैं। वैसे ही अगर हमें National Law Universities में एडमिशन चाहिए, जो कि टॉप रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशंस हैं, टॉप रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट है हमारी कंट्री के, अगर वहाँ एडमिशन चाहिए तो CLAT का एग्ज़ाम देना पड़ता है और CLAT के स्कोर के अकॉर्डिंग ही हमें कॉलेजेस मिलते हैं। सो, इस वीडियो में हम CLAT की पूरी बात करते हैं, साथ ही साथ हम ऑलरेडी बात कर चुके थे law as an career option क्या-क्या है, लॉ की डिग्री के बाद में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। अगर आप सभी ने वो वीडियो नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक है, आप उस वीडियो को वहां से देख सकते हैं। उसमें हमने सारी बात करी है कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में एक स्टूडेंट की लाइफ कैसे होती है, साथ ही साथ डिग्री मिलने के बाद में क्या-क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती है, पर्क्स एंड पैकेजेस क्या-क्या होते हैं, उन सभी की हम बात कर चुके हैं। अब CLAT दो पार्ट में डिवाइडेड है, that is CLAT UG और जो दूसरा है वो है CLAT PG। एक होता है undergraduate के लिए और एक होता है postgraduate के लिए। इस वीडियो में हम CLAT UG के बारे में बात करेंगे, जो कि ट्वेल्थ पास आउट वाले बच्चे देते हैं, जिन्होंने कक्षा बारहवीं की परीक्षा दी होगी, वो CLAT UG में अपीयर होंगे। जो CLAT UG है वो बेसिकली national entrance test है, जो हर साल होता है in the month of May या फिर जून, जो कि वहां पे बॉडी जो डिसाइड करेगी, जो डेट आती है वो ऑलरेडी पहले पता चल जाती है। इस स्कोर के अकॉर्डिंग 22 National Law Universities हमें मिलती है, साथ ही साथ कुछ प्राइवेट लॉ कॉलेजेस भी CLAT के स्कोर को लेती है। अब टोटल 23 National Law यूनिवर्सिटी है, लेकिन एक national law university that is National Law University Delhi, वो अपना खुद का एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाती है, वो CLAT के बेसिस पे एडमिशन नहीं लेती है। ठीक है, exam is conducted by a consortium of NLU। ठीक है, पहले ऐसा होता था कि ये जितने भी NLUs हैं, ये जो 22 NLUs हैं, ये एक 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 करके एग्जाम कंडक्ट करवाते थे। लाइक इस साल मान लो National Law यूनिवर्सिटी भोपाल ने करवाया तो next next year National Law University Bengaluru ने करवाया है। पहले ये सिस्टम चलता था, लेकिन अब इस चीज़ को रिप्लेस कर दिया गया है और एक परमानेंट बॉडी बना दी गई है और वो परमानेंट बॉडी अब हर साल एग्जाम कंडक्ट करवाती है। ठीक है, then it is a pen paper based exam. ये पेन पेपर बेस्ड एग्जाम होता है, आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, साथ में OMR sheet मिलेगी, आपको वहीं पे वो सर्कल लगाने हैं एंड वो OMR sheet दे के आना है और एक डेढ़ हफ्ते में इसका रिजल्ट आ जाता है। बहुत जल्दी रिजल्ट आता है CLAT का।
आई होप ये वाली आपको बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे क्लियर है। अब हम बात करते हैं कि CLAT की एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, कौन CLAT का एग्जाम दे सकता है। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं कि कोई भी स्ट्रीम का बच्चा CLAT में अपीयर हो सकता है, चाहे वो साइंस स्ट्रीम का हो, चाहे वो कॉमर्स स्ट्रीम का हो, चाहे वो ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम का हो, कोई भी स्ट्रीम का बच्चा इसमें अपीयर हो सकता है। यहाँ पे स्ट्रीम का एज सच कोई बाउंडेशन नहीं है। जैसा कि हम लोग देखते हैं कि अगर हमें मेडिकल फील्ड में जाना है तो बायोलॉजी कंपलसरी होता है, यहाँ पे एज सच कुछ भी नहीं है। अब जो पहला और इंपॉर्टेंट बात है वो है there is no upper age limit for CLAT. CLAT की अपर एज लिमिट भी नहीं है। अगर आप 22 इयर्स के हैं और अगर आपको CLAT देना है तो आप बिल्कुल दे सकते हैं। अगर आप 20 साल के हैं और अगर आपको CLAT देना है तो आप बिल्कुल दे सकते हैं। यूजली लेकिन जो यहाँ पे बच्चे बैठते हैं वो होते हैं 20 साल के आसपास वाले बच्चे होते हैं जो यहाँ पे एग्जाम देते हैं, मतलब 20 या 20 के कम, 19 20 19 20 साल के बच्चे होते हैं यहाँ पे। अब मिनिमम परसेंटेज क्या होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ में, दैट इज 10+2 में परसेंटेज भी तो लगते हैं कुछ मिनिमम परसेंटेज। तो जनरल या ओबीसी या अगर आप एनआरआई कैटेगरी में आते हैं तो आपके सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ में 45% चाहिए। कितने? सिर्फ और सिर्फ 45% चाहिए। और अगर आप एसटी या एससी कैटेगरी से हैं तो सिर्फ 40% चाहिए। तो कुल मिला के यहाँ पे जो भी National Law Universities मिल रही हैं वो हमें CLAT के स्कोर के बेसिस पे ही मिल रही है। अगर आप ट्वेल्थ के परसेंटेज देखेंगे तो ट्वेल्थ के परसेंटेज ये लोग कुछ ज़्यादा मांग ही नहीं रहे हैं, सिर्फ 45% है यहाँ पे, और एस टी एस सी में मात्र 40। ठीक है, तो बेसिकली इसमें CLAT में बहुत अच्छे मार्क्स लाने पड़ते हैं ताकि हम हमारे सीट सिक्योर कर सकें National Law Universities में। ठीक है, In case of equal marks, the break of tie shall be by following procedure and order as under. अब कई बार ये होता है कि दो बच्चे को सेम मार्क्स मिल जाते हैं। Same marks in the sense, मान लो 150 नंबर का पेपर हुआ और हम देखते हैं कि दो बच्चे के 150 में से 120, 120 नंबर आ गए, तो उसे सीट किस हिसाब से मिलेगी? उसे सीट मिलेगी कि जिसके भी लीगल एप्टीट्यूड में ज़्यादा मार्क्स आएंगे उसको सीट का प्रेफरेंस दिया जाएगा, या जिसकी ज़्यादा उम्र होगी उसको सीट का प्रेफरेंस दिया जाएगा, या फिर ड्रॉ ऑफ लॉट्स होता है, कंप्यूटराइज ड्रॉ ऑफ लॉट्स होता है, उसमें जिसका नंबर आ जाएगा उसमें उसको वो सीट दे दी जाएगी। खैर ये तो सेकेंडरी चीज़ हो गई, लेकिन आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने बताया। पहले हमें उस मार्क्स तक उतनी तैयारी भी करनी होगी, फिर जब मार्क्स का टाई अप होगा वो तब का तब समझा जाएगा। ये चीज़ भी हमें क्लियर हुई। अब हम थोड़ा सा Syllabus देखते हैं CLAT का कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं, कितना टाइम ड्यूरेशन होता है, इन सारी चीज़ों पे बात करते हैं। It is a 2-hour test with 150 multiple choice questions carrying 1 marks each. 2 घंटे का एग्जाम होता है, पेन पेपर बेस्ड होता है, 150 क्वेश्चन आते हैं, 150 नंबर के ही होता है, एक क्वेश्चन पे एक मार्क्स होता है।
साथ ही साथ यहाँ पे माइनस मार्किंग होती है। कितने मार्क्स की होती है? 0.25 मार्क्स माइनस होते हैं एक गलत आंसर देने पे। मतलब अगर आपने एक आंसर सही दिया तो प्लस वन, और अगर आपने एक आंसर गलत दिया तो माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है। तो यहाँ पे माइनस मार्किंग भी है, ठीक है। और ये कितने देर का एग्जाम है? ये दो घंटे का एग्जाम है जो कि हर साल साल में एक बार कंडक्ट करवाया जाता है, usually in the May, usually in the month of April, May या फिर जून में, ठीक है। The question paper will be divided into five subjects. अब कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के यहाँ पे सवाल पूछे जाते हैं उसकी बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज के क्वेश्चन आते हैं, then current affairs including general knowledge, legal reasoning, logical reasoning और क्वांटिटेटिव टेक्निक। ये बेसिकली पांच सब्जेक्ट है जिसके थ्रू CLAT एंट्रेंस टेस्ट लिया जाता है और इन पांच सब्जेक्ट का हमें पढ़ना पड़ता है अगर हमें National Law University में एडमिशन लेना है तो। अब हम थोड़ा सा इनका डिवीजन देखते हैं कि कौन से सेक्शन से कितने परसेंट ऑफ द पेपर आता है, ठीक है। तो इंग्लिश लैंग्वेज से जो पूरा जो CLAT का पेपर है, लाइक 150 मार्क्स का पेपर है, तो इस 150 मार्क्स के पेपर में से 20% जो पेपर है वो इंग्लिश लैंग्वेज से आएगा। करंट अफेयर से 25% और लीगल रीजनिंग से 25% आएगा। तो यहां से हमें ये पता चल रहा है कि सबसे ज्यादा किस पोर्शन में से पेपर पूछा जा रहा है, वो पूछा जा रहा है करंट अफेयर्स और दूसरा है लीगल रीजनिंग। लीगल रीजनिंग और करंट अफेयर से 50% ऑफ द पेपर इन दो सब्जेक्ट से यहाँ पे बन के आ रहा है। देन लॉजिकल रीजनिंग से 20% पेपर आता है and quantitative technique that is maths, maths से सिर्फ और सिर्फ 10% का पेपर है। मैथ्स में सिर्फ 10% का पेपर ही आता है एंड दैट टू 10th लेवल का मैथ्स आता है, ज्यादा डिफिकल्ट मैथ्स नहीं आता है, इजी मैथ्स आता है, कुछ कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स होते हैं वहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब जितने भी हमने ये पांच सब्जेक्ट देखे हैं, इन पांच सब्जेक्ट्स में से कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स ही आते हैं। वो सभी को पता होता है, जो भी बच्चा CLAT की तैयारी करेगा उसको पता होता है कि इन पांच, मतलब हम लोग Syllabus देखेंगे तो इन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उस हिसाब से तैयारी की जाती है। अब यहाँ पे हमने, अगर आपको ध्यान हो तो हमने बात की थी कि अगर दो बच्चे के सेम मार्क्स आ जाते हैं, लाइक 150 मार्क्स का पेपर है और यहाँ पे दो बच्चे के मार्क्स आ गए 120 एंड 120, तो यहाँ पे हम कैस, किस बेसिस पे डिसाइड करेंगे? यहाँ पे डिसीजन होगा कि किसके लीगल रीजनिंग में ज्यादा मार्क्स है, इस वाले सेक्शन में ज्यादा मार्क्स है, उसको पहली रैंक दे दी जाएगी, ठीक है, या उसको वो सीट दे दी जाएगी। दूसरा जो था वो क्या था, जो उम्र में बड़ा होगा, और तीसरा वो जो था वो ड्रॉ ऑफ लॉट्स के था, ठीक है, मतलब जैसे चिट उठाते हैं वैसे कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ ऑफ लॉट्स होगा। ये चीज भी आपको समझ में आ गई। अब मैंने आपको बताया था कि CLAT के अलावा और भी बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, लाइक सिम्बायोसिस का बताया था मैंने, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं लॉ एंट्रेंसेस के।
अब बेसिकली जितने भी एग्जाम्स होते हैं वो यही पैटर्न फॉलो करते हैं, बस ये होता है कि थोड़ा बहुत क्वेश्चन का लेवल चेंज हो जाता है। लेवल इन द लेवल का मेरा मतलब ये है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल किसी एग्जाम का ज़्यादा होता है तो किसी एग्जाम का डिफिकल्ट लेवल थोड़ा सा कम होता है। बाकी लीगल रीजनिंग में लगभग लगभग वही क्वेश्चंस आएंगे, वही टॉपिक आएंगे। अगर हम लोग CLAT की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करते हैं तो जो दूसरे एग्जाम्स हैं उनकी प्रिपरेशन हो ही जाती है, उनमें बस थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा देखना पड़ता है। बाकी एज सच ऐसा नहीं है कि जो नेशनल CLAT है वो एकदम टोटली अलग पूछ रहा है और जो सिम्बायोसिस है वो एकदम टोटली अलग पूछ रहा है। जी नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो हमने पांच सब्जेक्ट देखे हैं यही पांच सब्जेक्ट वहां पे आते हैं, सिर्फ कुछ टॉपिक ऊपर नीचे होते हैं और डिफिकल्टी लेवल थोड़ा सा किसी का कम होता है, किसी का ज्यादा होता है। तो CLAT एक मेन एग्जाम है और बाकी सबको हम छोटे-छोटे एग्जाम के तौर पे देखते हैं। ये चीज भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब बेसिकली अगर किसी बच्चे का CLAT में हो गया तो 22 National Law Universities में से उसकी रैंक के अकॉर्डिंग, उसके मार्क्स के अकॉर्डिंग उसे National Law University मिलती है। लाइक जो टॉप में होते हैं उनको कौन सी यूनिवर्सिटी मिलेगी? उनको मिलेगी National Law University जो कि बेंगलुरु की है, ठीक है। सो, वो टॉप की यूनिवर्सिटी है। तो हम जैसे देखते हैं ना कि जिसके ज़्यादा मार्क्स आते हैं उसे अच्छी वाली आईआईटी मिलती है। सभी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, लेकिन उसमें भी जिसके ज़्यादा मार्क्स है उसे ज़्यादा अच्छी यूनिवर्सिटी मिलेगी। तो टोटल 23 National Law University होती है, जिसमें से 22 National Law University CLAT के मार्क्स को एक्सेप्ट करती है। तो उन 22 National Law University को एक बार हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सी 22 National Law University है। जल्दी से देखेंगे। जो टॉप की यूनिवर्सिटी है वो है National Law University of National Law School of India University, that is Bangalore. Second position पे है the West Bengal National Law University of Judicial Judicial Science. Then third is National Law Institute University of Bhopal. Fourth है National Law University Jodhpur. Fifth है NALSAR University of Law Hyderabad. Gujarat National Law University, Hidayatullah National Law University Raipur, National University of Advance Legal Studies Kochi, Doctor Ram Manohar Lohia National Law University Lucknow, then Rajiv Gandhi National Law University of Law, Chanakya National Law University of Patna, National Law University of Odisha that is Cuttack, National Law University, National University of Study and Research in Law जो कि है रांची में, then National Law University and Judicial Academy Guwahati, Damodaram Sanjivayya National Law University Visakhapatnam, Tamil Nadu National Law University Tiruchirappalli, Maharashtra National Law University Mumbai, then Maharashtra National Law University Nagpur, Himachal National Law University Shimla जिसकी ये इमेज है, Maharashtra National Law University Aurangabad, Dharamshala National Law University Jabalpur जो कि मध्य प्रदेश में है, then doctor B R Ambedkar National Law University Sonipat. ये 22 नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन जो CLAT के मार्क्स एक्सेप्ट करती हैं। अब इन 22 के अलावा और भी बहुत सारे लॉ कॉलेजेस हैं जो कि CLAT के CLAT के स्कोर्स को एक्सेप्ट एक्सेप्ट करते हैं, जो कि CLAT के बेसिस पे एडमिशन लेते हैं, जिसमें कि मैंने आपको बताया कि एक रिसेंटली इंट्रोड्यूस IIM Rohtak अपने यहाँ L B B A L L B honours का कोर्स लेके आया है, वो CLAT के मार्क्स को ही एक्सेप्ट करते हैं। सो CLAT बेसिकली क्या है, इन क्रक्स अगर हम देखें तो अगर हमें इन नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना है, इन अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ना है, सो हमें CLAT का एग्ज़ाम देना पड़ता है। CLAT के आपने सब्जेक्ट्स भी देख लिए हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, उनके क्या-क्या वेटेज है, साथ ही साथ क्या माइनस मार्किंग है, और हम एक मोटे-मोटे तौर पे हम सब समझ चुके हैं। साथ ही साथ आपको उस वीडियो से और क्लैरिटी मिलेगी कि law as an career option कैसा है, सही है या नहीं है। अगर आप इन दोनों वीडियो को देखेंगे तो इन दोनों वीडियो से आपको एकदम पूरी कंप्लीट क्लैरिटी मिलेगी कि लॉ की फील्ड में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पे मैंने नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली का लिखा है, जो कि अपना खुद का एक एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाती है, दैट इज आईलेट, ठीक है। सो ये वाली जो नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, जो कि ट्वेंटी थर्ड नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, वो अपना खुद का एंट्रेंस टेस्ट करवाती है, वो CLAT के बेसिस पे नहीं लेती है। सो ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्स है, लेकिन मेन है CLAT. आई होप आपको CLAT के बारे में पूरी जानकारी अच्छे से मिल गई होगी कि ये ये सब्जेक्ट्स हैं, इनका इतना इतना वेटेज है, मैथ्स का इतना पढ़ना है, लीगल का इतना पढ़ना है, इसका इतना पढ़ना है। साथ ही साथ आपको एक चीज़ और बता दूं, Magnet Brains ने क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का लीगल स्टडीज़ स्टार्ट किया है, जिसमें कि हम क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की जो लीगल स्टडीज़ की जो एनसीईआरटी है उसको कवर अप कर रहे हैं। लीगल स्टडीज़ एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तो आप ऐसे ही उसे रेफरेंस के तौर पे उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आपके स्कूल में नहीं है तो भी आप देख सकते हैं कभी-कभी कि आखिर है क्या, लॉ में पढ़ना क्या पड़ता है, तो इससे आपको पता चलेगा कि आपका इंटरेस्ट है या नहीं है। आई होप आपको सारी जानकारी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। CLAT के बारे में आपको सभी इंफॉर्मेशन पूरी क्लियर होगी। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
बंद तो करने दे यार।